हलो सुडेंट्स, लाइबरियन बहाली परिच्छा के बारे में अपडेट हिया है कि आपकी परिच्छा इस साल संभव होती दिख नहीं रही है जैसा कि सब लोग अन्मान जता रहे थे कि सितंबर में बहाली आ जाएगी लेकिन वो बहाली के नोटिस नहीं था हाई कोट में जो किस चल रहा था वो प्रायरूप घोसित करने का बहाली का नोटिस था वो भी सरकार ने नहीं किया यानि कि अभी तक सरकार ने फॉर्मेट घोसित नहीं किया है तो बहाली को वोगी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में और मैं लगतार वीडियो नहीं बनाता, मैं भीव के लिए वीडियो नहीं बनाता मैं इन मंतारी से सुचना देने के परयास करता हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और तो सितंबर तक फॉर्मेट नहीं आया सितंबर बीतने जा रहा है आगे पंचायत चुनाओं में और बहुत सारे काम में सरकार उलजी हुई है ठीक है, तो जब तक फॉर्मेट नहीं आ जाता तो फॉर्मेट आने में अभी दो महीने तिन महीने समय लग सकते हैं फॉर्मेट आने के बाद सरकार जो है किसी परिच्छा एजनसी को किसी एक्जाम बोर्ड को जैसे बिहार बोर्ड या सस्ट को कहेगा एक्जाम कराने का तो उसको अपना सेट अप पैठाने में दो महीने तिन महीने लग जाएंगे ठीक है कि उसके पास भी टाइम का भावर आता है फरवरी में आप मान के चलिए कि दिसमबर या जनवरी में अगर फॉर्मेट का नोटीस आता है तो तो एक्जाम तो उस समय नहीं होगा उतों सिर्फ फॉर्मेट आगा कि एक्जाम कैसे होगा और फरवर्री में बोर्ड के एक्जाम चलते हैं पूरे बिहार में, तो फरवर्री में एक्जाम नहीं होंगे आपके, तो मार्च में, देखिए मार्च में एक्जाम हो सकता है लाइबरीयम का बहाली परिउजा का, यहां अगर और देरी करेगा तो अप्रेल मई जून तर जा सकता है और कुछ नहीं कहा जा सकता सरकार के लेट लदिफी बिहार सरकार के विभिन भालियों को देखते हुए लगता नहीं है वो 21 सेशन और 21-22 सेशन में अडमिनिशन लेके और कॉर्स कंप्लीट कर सकते हैं आपको कॉर्स के लिए या अन्य लाइबरियन समधित किसी वी बिसेश अपडेट चाहिए बुक्स की अपडेट चाहिए बुक्स के बारे में जनकारी चाहिए तो आप मुझे मेरे वाट्सेप नमबर पे let लइबरियन एलिजबिलिटी टेस्ट का स्वाट कॉम लइट लिखकर या लइबरियरी लिखकर सत्तर तैंटीस 1559 7033151599 पे वाट्सेप कीजिए लइबरियरी लिखकर आपके जो भी सवाल होंगे मैं वहाँ पे जवाल गूंगा थेने बाद